आप सब भेनों का स्वागत है आज हम आपके लिए ये बहुत ही सुन्दर सी बेबी स्वेटर लेके आए हैं ये बेबी स्वेटर एक साल के बच्चे के लिए है एक साल से लेकर दो साल तक का बच्चा इसको अराम से पहन सकता है काफी अच्छी लेंध है इसकी और विर्थ भी काफी अच्छी है और इसको आप हमारे साथ बना सकते हैं इस स्वेटर के लिए हमें इतनी फरमेश आई है कि हम बता नहीं सकते और हमें बनानी पड़ी है एक परजेक्ट क्योंकि हमारी एक बहुत ही प्यारी सी व्यूर्ज हैं अखजान कुरहशी बहुत प्यारी हैं हमें अच्छे अच्छे कमेंट्स करती हैं हमारी वीडियो लाइक करती हैं उन्होंने हमें फर्मेश की थी थी कि आप सिस हमारी कब फर्मेश पूरी करेंगे तो आज उनकी फर्मेश हमने पूरी करती है हमारी एक और वीवर्स हैं निशा निशा जी कह रहे हैं कि आप कब स्टार्ट करोगे हमने बनानी है हम आपकी वीडियो देखकर ही स्टार करेंगे क्योंकि आप इतना अच्छा बताते हो कि हमें समझा जाती है तो निशा जी अब हम इसका फॉस्ट पार्ट डाल रहे हैं और मुझे अमीद है कि आपकी जो नराजगी है अफजान जी ओभी खुड़ा दूरोगी होगी तो इसका फॉस्ट पार्ट डालेंगे और सबस इसकी वीडियो हम पहले भी अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं अब इसको हम इसमें भी बताएंगे गले से स्टार्ट करके फिर हमने नीचे जहां तक गुलाई तक बनाया है उसके बाद हमने बाजू बनाई है फिर हमने दूसरी बाजू बनाई है जे बाजू हमने द दो सलाई पे बनाई है अगर आपके पास ऐसी सर्कुलर सलाई नहीं है तो आप पहले बाद जो बना लीजिए उसके बाद फ्रंट का भाग और बैक का भाग दोनों इकठे बना सकते हैं अगर आपके पास ऐसी सलाई नहीं है अगर दो सलाई से ही बनाना क्योंकि मेरी बहुत सी बहने है जिनके पास जेस सलाई नहीं है आप दो सलाई पे ही बनाना चाहती है तो दो सलाई से अराम से बनेगी उसके लिए आपने पहले बाजुएं बना कर रख लेनी है उसके बाद फंदे डाल कर इसको बनाना है फ्रंट स्लाइसे भी बन जाती है तो इसको फिर कैसे बनाना है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे और जे हमने इससे पहले ना एक और स्वेटर बनाया था जब हमने अपना चैनल स्टार्ट किया ना तो हमने न्यूबॉन बेबी की स्वेटर बनाई थी पिंक कलर की जे स्वेटर इतनी पसंद की गई कि हमारे वन मिलियन से उपर इसके व्यू हो चुके हैं जे आप सब ने बहुत पसंद की है और बहुत से मेरे व्यूर्ज ने इसको बनाया है इसका डिजाइन हमने अलाके से भी बताया था क्योंकि हमें फरमया चाहरी थी कि इसका बताईए और डिजाइन को कलियर बताईए वो भी हमने दो वीडियो अपलोड कर चुके है अब वो है न्यूबॉर्ण बेबी की पींक वाली है और यह है वान जियर बेबी तो दुन्नों में अच्छा खासा फर्क है है तो आपने अगर ऐसे बनानी है बड़ी और शोटी त बना सकते हैं इसकी वीडियो अपलोड हुई हुई है मारे चैनल पर है इसकी हम अपलोड फर्स्ट पार्ट कर रहे हैं तो इसकी विर्थ बताते हैं और लेंथ बताएंगे तो इसको कैसे बनाना है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे तो चलिए इसको बनाना हम स्टार्ट करत और इसकी width और length बताते हैं जे देखिए हम न सेंटीमीटर में बताएंगे अगर आपने इंच में देखना है तो इंच में भी देख सकते हैं तो सेंटीमीटर में जे हमारी 30 इंच बढ़ी है length इसकी 30 इंच और इधर से देखेंगे तो साड़े 11 इंच और एस सेंटीमीटर 30 और साड़े 11 इंच length है इसकी ठीक है और width इसकी देखिए जहां से लेके जहां तक यह 29 बनती है अगर वैसे देखें इधर से तो जो 11 इंच बनती है ठीक है और जो बाजू है इसकी अगर हम गले से स्टार्ट करेंगे तो जे 29 बनेंगे 29 अगर हम इधर से देखेंगे अगर जे 29 है तो साड़े 10 ग्यारा इंच यह बन जाती है मतलब साड़े 10 इंच बनती है साड़े 10 इंच और सेंटिमीटर है स्टाइ ठाइ इंच ठीक है इतनी इसकी विर्थ और लेंथ है और जो उपर का भाग है इसका जे वाला पोर्षन जे हमने यह देखें बारा इंच सेंटिमीटर है बारा और अगर इंच देखेंगे तो पांच इंच है जे देखेंगे तो इतना आपने देखना है जब बनाना है आपके बच्चे के साफ से और अगर आपका बच्चे की लेंथ बाज्चू में ज्यादा रखनी है तो जहां पर हमने बंद गिया है आप ज़्यादा भी रख सकते हैं हमने तीन लाइने दी हैं बॉर्डर की उल्टी उल्टी आप चार लाइने बना सकते हैं पाँच बना सकते हैं यह आप इडिमेंड करता है और नीचे हमने जह देखिए चार लाइने दी हैं, आठ सलाईयां बॉटर की, तो आप छे सलाईयां बना सकते हैं, बारा सलाईयां थोड़ी बढ़ा सकते हैं, अगर आपने और बढ़ानी है तो डिजाइन टाल सकते हैं, अगर आपने दो साल के बच्चे की बनानी है तो भी आप इसको अच्छे से बना सक सकते हैं थोड़ा सा फर्क पड़ेगा जैसे हमने इसमें 84 फंदों से स्कार्ट किया है अगर आपने दो साल के बच्चे की बनानी है तो आपने 102 फंदे लेने हैं तो बहुत अच्छी से वह आएगी तो जो फ्रेंड इसका गला है ना वो हमने थोड़ा सा डिजाइनर बनाया ह बटन पट्टी भी डिजाइनर बनाई है दोनों तरफ और जो गला है वो भी हमने थोड़ा सा डिजाइनर बनाया है इसमें हमने गले में 24 फंदे डाले हैं तो गले में हमने 42 फंदे डाले हैं जो के बढ़ कर डबल होकर 84 फंदे हो गए वो हम अभी डाल के आपको बताते है तो इसको कैसे बनाना है, वो हम आपके साथ शियर कर लें, तो चलिए friend इसको बनाना हम start करें. तो फ्रेंड इसको बनाने के लिए हमने 84 फंदे लेने हैं, 84 फंदे लेने हैं लेकन जो हम बॉर्डर बना रहे हैं, वो बॉर्डर हम ऐसा गले का बनाएंगे कि उसके डबल फंदे हो जाएंगे. जे देखिए ऐसा border हम बनाएंगे जो के उपर गले से start होगा तो इसके double फंदे हो जाएंगे तो हमने 84 फंदे लेने है तो हम कितने फंदे रखेंगे जे देखिए हम 42 फंदे रखेंगे तो फंदे हम ऐसे डालेंगे simple एक thread से ऐसे फिर ऐसे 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 फंदे डाल कारग simple एक thread से एक thread इदर है एक दूसरी तरफ है तो ऐसे हम 42 फंदे गले के लिए डालेंगे जे इदर से right side आएगी जो देखिए हमने 42 फंदे ले लिए है अब हमने इस border को कैसे बुनना है पहले हम एक फंदा सीधा बुनेंगे ठीक है बुल लिया अब हम क्या करेंगे हम ऐसे नीचे से जे right side है हमारी नीचे से फंदा नकाल लेंगे ऐसे फिर हम इस फंदे को पीछे को बुनेंगे फिर नीचे से फंदा निकाल लेंगे ऐसे और इस फंदे को पीछे से बुनेंगे फिर फंदा निकाल लेंगे और इस फंदे को पीछे से बुनेंगे ऐसे फिर फंदा निकाल लेंगे और पीछे से बुनेंगे तो ऐसे हमने इस स्लाई को complete करना है हाँ तो हम कह रहे थे कि हम ऐसे ही पूरी स्लाई एक नीचे से फंदा लेंगे ऐसे और एक फंदा पीछे को बुनेंगे तो पूरी स्लाई हम ऐसे complete करके दखाते हैं जो देखिए हम बुनते हुए last में आगे हैं last तक हमने ऐसे ही पुनना है पीछे को और last वाला फंदा है इसमें भी हमने thread नीचे से डालके पीछे को पूनना है तभी हमारे 84 फंदे बनेंगे ठीक है तो हमने इस स्लाई ऐसे complete कर लें अब आते हैं second स्लाई में second स्लाई में हमने पूरे फंदे सीधे पुनने है पहला फंदा हमने सिम्पल उतारा और सीधा बनना स्टार्ट किया ऐसे जो हमने फंदा नकाला था वो भी है न जो बुना था वो भी जे फंदा हमने नीचे से नकाला था वो भी तो हम पूरी इसलाई सीधी बनाएंगे ऐसे जे देखिए हमने पूरी सीधी स्लाई बनाई है जे हमारी राइट साइड आएगी जैसे ही हमने फंदे निकाल के नीचे से लाए फिर पूरी सीधी बनाई तो हमारे 84 फंदे टोटल बढ़ गे ना फंदे है तो every four फंदे जैसे जैसे ही हमने एक लाइन बनाई है ऐसी हम चार लाइन और बनाएंगे लेकन साथ के साथ जहां हम बटन पट्टी भी रखनी है और जहां भी बटन पट्टी रखनी है तो हम क्या करेंगे एक फंदा सिंपल उतारेंगे थ्रेड पीछे करेंगे और इसको स्लिप कर लेंगे बस यह हमने साथ साथ बनानी है बाकी हम पूरी स्लाई सीद्धी ही बनाएंगे ज्यादा थोड़ी मोटी है तो आप इसके लिए 9 नमबर भी लगा सकते हैं अगर हाथ टाइट है तो 9 नमबर लगाएगे तो ऐसे हमने पूरी स्लाई बनानी है एक बार लास्ट में आपको फंदे बता देंगे के चेन के लिए कैसे रखने हैं देखिए हम लास्ट में आगे ह अब हम आते हैं इसकी राइट साइड पर रॉंक साइड पर रॉंक साइड पर जे राइट साइड थी ना राइट साइड में हमने जहां ऐसे किया और लास्ट में हमने एक फंदा स्लिप किया और एक एक बार फिर बता देते हैं कई बार समझ नहीं आता है तो जब हम सीधा स सीधा बुनते आए यह लाइन सीधी बुन रहे हैं तो इसको स्लिप कर लेना है और इसको पीछे से बुनना है ठीक है अब आते हैं इसकी रॉंग साइड पे रॉंग साइड पे इसको हमने स्लिप करना है और स्लिप किये हुए को बुनना है ऐसे फिर हम पीछे चले जाएंगे आइसे हे मारी चीन बनती जाहेगी और इदर हम ऐसे ही सीधी सीधी सलchlag़ें बनाते जाएंगे तो अब हम अरप़ार हुम ऐसे करें गेत और लास्ट में में बता देंगे हम कैसे करेंगे जे देखिए हम लास्ट में आगे हैं लास्ट में हमने फिर आके क्या करना है रॉंक साइड है त्रेड अपनी तरफ करेंगे जो हमने स्लिप किया था न उदर से वह हम भूलेंगे और त्रेड पीछे करेंगे और इस फंदे को पीछे से सीधा बूंएगे ठीक है अब फिर हम इसकी right side में आते हैं तो right side में हमने एक फंदा यह वाला उल्टा slip करना है और इसको भी slip करना है साथ वाले को और बाकी फंदे हमने सीदे सीदे बुनने है जे हमारा बटर पट्टी के साथ साथ चलता जाएगा बस ऐसे ही हमने बटर पट्टी बना ले उपर गले का बॉटर बना लेना है है ऐसे सीधा सीधा ठीक है जो देखिए ऐसा आएगा तो हम पूरी लाइने बना के आपको दुखाएंगे और आगे और पीछे ऐसे ही हम बटन पट्टी को करते जाएंगी जो साथ में चलेगी जो देखिए अब हम बटन होल रखेंगे तीन लाइन ने बन गी है हमारी एक दो तीन तो हम बटन होल रखेंगे उल्टा फंदा ऐसे उतारेंगे त्रेड पीछे करेंगे इसको सिंपल लेंगे और आगे एक दो और तीन तीन फंदे हमने सिंपल रखे हैं हां हमारा बटन होल इदर आएगा तो अब अभी हमें पूरा सीधा ही बुणेंगे क्योंकि जहां पे हम बटन होल रखेंगे न तो जह चीज तो ऐसे आएगी न गला इदर को इदर नहीं रखना है इदर हमारा बटन आएगा अगे जाके हम बताते हैं आपको जह देखिए फ्रेंट जह हमारी राइट साइड है न तो राइट साइड में हमने बटन होल रखना है इस साइड तो हम क्या करेंगे हम जो दो फंदे हमारे फली के हैं चेन के चलते हैं दो वो हैं चार फंदे जह हैं दो और लेंगे शे फंदों की बटन पट्टी रखेंगे तो हम जैसे 2 फंदे बुन लेते हैं सीध्ये तो 4 फंदे रह जाते हैं दो तो हमारे चेन के हैं जो 4 फंदे रह गए हैं इने में हम त्रेट आगे करके बटन होल बनाने के लिए 2 फंदे ऐसे दो का एक करेंगे अगर तो आपने बड़े बटन लगाने है तो हाँ आपने ऐसे दो बार गुमाना है एक दो है ना अगर छोटा बटन रखना है तो एक बार गुमाना है तो उसी साब से आप एक गुमा के बटन हो रख सकते हैं दो का एक किया फिर एक फंदा simple दूसरा भी simple है ना दो फंदे simple बुन लिए जहां हमारा बटन होल आ गया और इसको हम slip करेंगे सीधे फंदे फली वाले को चेन वाले को और दूसरे को पीछे से बुन लेंगे तो जे हमारा ऐसे round में आ रहा है ना गला तो round में जैसे ही गला आएगा तो इस side हमने बटन रखा है इदर हम बटन लगाएंगे अब आते हैं इसकी next line में तो next line फिर हम जैसे बुनते हैं वैसे ही बुननी है दो लाइने हम और बनाएंगे तीन लाइने बनगी हैं गले की दो लाइने और बना देंगे तो हम इसको slip किया जो ऐसा उल्टा फंदा दिख रहा है तूसरे उल्टे फंदे को बुन लिया दो ओगे चेन वाले और बाकी simple बनते जाएंगे और जो हमने जहां पे बटन होल बनाया है जे देखिए इसको भी सीधा ही पूल लेंगे थोड़ा बड़ा बनाया है ना हमने अगर बड़े बटन लगाने हैं अगर शोटे लगाने हैं तो एक बाद थ्रेड को गुमाना है तो ऐसे आपका बटन होल भी आ जाएगा जो के राइड साउ IT से हमें दिखेगा यह राइड साइड है जहां पे बटन होल हमने बना दिया है अब हम चार लाइने सीधी सीधी तो देखिए फ्रेंड हमने एक गुलाई में बना लिया है गोल्गला है ना और हमने इसकी दो चार पांट लाइने दी दसस फंदे डालने के बाद हमने 10 डाइभा coupe अब हमने क्या करना है हम आपको बस बताते हैं यह देखिए यह graph है इसमें हमने क्या किया है इसमें हमने 84 फंदे लिये हैं 8 फंदे बटन प्ट्ट्टि और 8 फंदे प्ट्ट्टि के 8 फंदे आगे front के दो फंदे जो बीच में हमने जाली डाल के फंदे बढ़ाने है फिर हमने दस फंदे लिए है फिर दो फंदे जो हमने जाली से बढ़ाने है बैक के 24 फंदे है फिर दो फंदे है फिर दस फंदे है फिर दो फंदे है फिर आठ फंदे है और फिर बटन पटी के आठ फंदे ऐसे ही हमने round में बनाया है 8 8 plus 2 plus 10 plus 2 plus 24 plus 2 plus 10 plus 2 plus 8 plus 8 तो हमारे total कितने होगे 84 फंदे तो 84 फंदों में हमने एक साल के बच्चे का हमें स्वेटर बनाएंगे वन जियर बेबी एक साल के बच्चे का ठीक है जितने भी एक साल के बच्चे हैं वो यह पहनेंगे तो हमने उसी हिसाब से इन फंदों को ड्वाइट कर लिया है जहां हम 8 फंदों की बटन पट्टी रखेंगे ठीक है 8 फंदों की हमने बटन पट्टी रखी और 8 फंदे हमने फ्रंट के रखे दो फंदे हमने बीच के रखे फिर हमने 10 फंदे शोल्डर के रखे दो फंदे जहां फंदे बढ़ाने है वो रखे फिर हमने 24 फंदे ड्वाइड ऐसे करने 24 फंदे हमने जह वाले रखे फिर हमने बीच में 2 फंदे रखे फिर हमने 8 जह वाले 10 फंदे रखे तो ऐसे हमने डिवाइड कर लिया है और गलाई में गोल गला आ गया है तो हमने क्या किया है हमने 8 10 8 8 8 8 8 2 10 24 फिर लिए 24 2 8 10 दो दो द्वारा से बताते हैं एक बार हमने क्या किया है 8 फंदे बटन पट्डी के 8 फंदे फ्रंट के 2 फंदे बीच में 10 फंदे छोल्डर के मतलब बाजू के आर्म्स के और 2 फंदे फिर पढ़दे बढ़ाने वाले 24 फंदे हमने बैक के फिर 2 फंदे फिर हमने 10 फंदे फिर बीच में 2 फंदे ये वाले फिर हमने 8 फंदे और 8 फंदे बटन पट्टी के दोनों तर्फ बटन पट्टी आएगी अब हमने क्या करना है अब हमने बटन पट्टी बनानी है तो हम क्या करेंगे वो हम आपको बताते हैं अब हम बटन पट्टी के जो फंदे हैं वो पहले बुणेंगे तो उल्टा फंदा उतारेंगे राइट साइड है उल्टा फंदा उतारके थ्रेड पीछे किया इसको सिंपल उतार लिया और आगे हम पांच फंदे बुणेंगे एक दो तीन चार पांच तो हमारे होगे टोटल तो चार छे और साथ और एक और आठ आठ फंदे हमने बुण लिये दो हमने चेन के छे फंदे बीच में बटन पट्टी के और अब हम जहां तक बटन पट्टी बुनते हैं तो इस फंदे को हम उतारेंगे बिना बुने इसको चेन बनाएंगे साथ साथ मतलब बिना बुने उतारेंगे और बाकी के फंदे हम सीधे सीधे बुन देंगे और जो हमारे ए आठ फंदे आएंगे, साथ फंदे बीच में आएंगे एक फंदा हमने सिंपल उतारा है, दो सिंपल बुने है तो हमारे चार फंदे, पांच, छे, साथ तो हमारे total फंदे हैं 2, 4, 6 और 8 एक फंदा जो हमने simple उतारा है 2, 4, 6, 7 तो total हमारे फंदे होते हैं 8 8 फंदे हमारे J हैं और 8 ही J है बटन पटी है अब जो ये 2 फंदे हम दिखा रहे हैं आपको J वाले इसमें आपने क्या करना है वो हम आपको दिखाते हैं J हम इदर लगा लेंगे बाद में भी लगा सकते हैं हम जहां जाली डालेंगे और 2 फंदे simple बुनेगे एक और 2 बुन लिए उसके बाद हम फिर जाली डालेंगे जाली डालके thread इदर कर लेंगे और आगे हम 10 फंदे बुनेगे एक दो तीन जो हमने जाली डाली है दोनों तरफ वहां हम मार्क लगा सकते हैं क्योंकि 2 फंदों के बाद हमने जाली डाली है तो हम मार्क लगा सकते हैं हमने वो 2 फंदे सीधे रखने हैं बाकी जो हमने जाली डाल के जहां तीन फंदे बुने हैं चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, नाइन और टैन, टैन फंदे हमने फिर बुन लिये हैं, ठीक है? आगे माक है हमारा, हम अभी उतारेंगे, जाली डालेंगे और दो फंदे सिंपल बुनेगे, जाली से फंदे बढ़ने शुरू हो जाएंगे, एक और दो, दो फंदे हमने सीधे बुने, फिर हमने जाली डालनी है, और आगे हमने 24 फंदे सीधे बुने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, और, सोला, सतारा, ठारा, उननीस, बीस, इक्कीस, बाई, तेर, यह देखिए, ट्वंटी-फोर फंदे हमने बुर लिये है, ट्वंटी-फोर फंदे बुणे, जहां मार्क है, वह इदर ले आएंगे, और, पहले जाली डाल लेएंगे, फिर मार्क लाएंगे, फिर दो फंदे सी ते बुनेंगे, एक, और, दो, फिर मार्क अटायेंगे, जाली डाल लेंगे, और आगे हम, 2, 4, 6, 8, 10 फंदे बुनेंगे जाली डाल कर 10 फंदे बुनेंगे जाली भी डाल लेंगे मार्क भी रहने देंगे ठीक है क्योंकि आपको फिर समझनी आएगा अगर मार्क नहीं लगाएंगे तो 10 फंदे हम फिर बुनेंगे यह देखिए 10 फंदे हमने फिर बुन लिए अब हम जाली डाल लेंगे मार्क इदर रखेंगे और 2 फंदे सीधे बुनेंगे बुने पूरी सलाई सीधी है लेकर जाली डाल लेंगे मार्क इदर करेंगे और अब हम बीच वाले 8 फंदे बुनेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, आठ फंदे हमने बुल लिए, अब आठ में हमारी पट्टी है, दो, चार, छे, आठ, एक फंदा हम सिंपल उतारेंगे, कितने फंदे हमारे, दो, चार, छे, आठ, तो, आठ की ही हम बट्ट, जे देखिए, आठ फंदे हमने बुल लिए है, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, आठ में से ही एक फंदा हम साथ फंदे बुनेंगे साथ फंदे बुनने के बाद जो हम फंदा स्लिप करेंगे वो आठ मा है जो स्लिप करेंगे वो आठ मा फंदा है उसके आगे हम छे फंदे बुनेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, इसको slip करेंगे, साथ, और इसको पीछे से बुनेंगे, आठ, ऐसे, ठीक है, आप आते हैं इसकी रॉंक साइड पे, रॉंक साइड पे हमने क्या करना है, हम सरक्रवाली सलाई लगाई हुई है, उलटा फंदा ऐसे उतारेंगे और दूसरा उलटा फंदा बलनेंगे, जो slip किया उवा था, और आगे हम पूरी सलाई उलटी मनाएंगे, क्योंकि जो रॉंक साइड है तो हम पूरी स्लाई उल्टी बनाएंगे जो हमारे बीच में मार्क आ रहे हैं जो देखिए वो भी हम ऐसे हटा लें रखेंगे और पूरी स्लाई बुनते जाएंगे जो देखिए जाली भी बुनेंगे मा किदर ले आएंगे आगे के भी फंदे बुनेंगे ये चार फंदे हो जाएंगे बीच में जब हम जाली वाले फंदे बुनेंगे तो हमारे चार फंदे हो जाएंगे पहले दो थे या है भई ये ये दो फंदे थे न बीच में अब चार हो जाएंगे क्योंकि ये जाली वाला फंदा है ये देखिए दो चार छे आठ आठ फंदे ये हैं ये हमने जो स्लिप किया था वो फंदा है वो हम हाँ वो फंदा है और दो चार छे और साथ साथ फंदे ये हैं चार जाली वाले फंदे होगे अब इनको भी हम उल्टा बुनते हुए ऐसे ही पूरी सलाई Kompleet करेंगे बुन्ना उल्टा ही है ऐसे पूरी सलाई कमpleet करेंगे हमने पतक जहां तक करनी है जहां तक हमारी बटरपत्टी के साथ आग़े फरंट के फंदे है और यह जाली है जहां तक हमने सलाई بुननी है वो हम आपको बता देंगे ज़िए जे हमारे जाली वाले चार फंदे हो जाएंगे एक जाली है दो फंदे बीच के हैं फिर जाली है और एक फंदा साथ में बुन लेंगे अब हमने जहां से वापस आना है आगे नहीं जाना है हमने बैक गर्दन जो होती है बैक की वो बुननी है तो जे हम फंदा ऐसे ही उतारेंगे और आगे फिर हम ऐसे करेंगे एक फंदा बुनेंगे दो फंदे होगे जाली है जहां जाली डालेंगे दो फंदे सीधे बुनेंगे जो हर बार बुनने है उसके साथ जाली डालेंगे और अब हमारे बीच के फंदे बढ़ जाएंगे बारा फंदे हो जाएंगे जैसे ही जाली डाली एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा और बारा जे देखिए हमने जहां तक बुना जहां से वापस आगे जहां हमने जाली डाली फिर और बारा फंदे जे होगे हम एक, एक करके फंदा आके बढ़ेंगे हम बताते हैं आपको कैसे जे देखिए जैसे हमने 24 फंदे रखे हैं तो हम जहां तक बुनेंगे जहां तक बुनेंगे एक फंदा बुन लिया फिर जहां भी एक फंदा आठ में से एक फंदा इसके साथ फिर हम वापस आगे जहां तक फिर हम एक और फंदा बुन लिया फिर वापस आए जहां तक फिर जहां से ही वापस आए और तीजा फिर जहां से वापस आए फिर तीन जहां से वापस आए और फोर फंदा बुन लिया एक, दो, तीन, चार फिर जहां से वापस आए ते फाइव फंदा बुन लिया फोर फंदा बुना फोर, वन, टू, त्री, फोर फिर जहां से ही वापस आए और फाईव फंदा बुन लिए, ऐसे हम जहां तक फंदे बुनेंगे, बटन पटी तक, तो हम फंदे बुनेंगे, एक तो बुन लिया है, दो, तीन, चार, पाँच, चे, साथ, और आठ, 8 है हमारे बटन पटी के हैं, तो हम इतने फंदे दबारा दबारा वापस जाके बुने तो अब हम आगे फिर जैसे ए है दो फंदे जहां हमने फिर जाली डालनी है और दो फंदे बुनने है ठीक है जहां फिर जाली डालनी है और आगे के फंदे बुनने है जितने हमारे हैं जो 24 फंदे थे अब वो 26 हो जाएंगे तो हम 26 फंदे बुनेंगे यह हमने बैक के 26 फंदे बुने है आगे देखिए दो फंदे दिख रहे हैं मारक हमने हटाया है तो हम जहां फिर जाली डालेंगे आगे लाएंगे ना इसको मारक हटा के जाली डालेंगे और इसको ले लेंगे और दो फंदे बीज के बुनेंगे फिर जाली डाल लेंगे तो आगे हमारे फिर बारा फंदे आएंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा एक फंदा बीज में है बारा फंदे आने चाहिए जाली डाली, दो, चार, छे, आठ, जाली डाली दो, चार, छे, आठ, दस, बारा और चोदा हाँ, चोदा फंदे होगे क्योंकि पहली बार बारा हुए, अब चोदा फंदे होगे अब हमने फिर जाली डालनी है हाँ, चोदा फंदे होगे जाली डालनी है, फिर हम दो फंदे बुनेंगे, ठीक है, अब हमने फिर जाली डालनी है, और एक फंदा बुना था, अब हम एक और फंदा बुनेंगे, वहाँ हम माकल लगा लेंगे, जहां तक बुना हमने, जहां हम माकल लगा लेंगे, ठीक है, क्योंकि पहले हमने एक फंदा बुना था जाली डालके अब हमने दूसरा फंदा भी बुन लिया जहीं से हम वापस आ जाएंगे ठीक है इसको नहीं बुनेंगे पहले वाले को बाकी हम उल्टे उल्टे बुनते हुए वापस जाएंगे तो हम पूरी सलाई उल्टी बुनेंगे इन दो फंदों के बाद तक जहां से ठीक है जह देखिए जाली के बाद हमारे दो फंदे थे अब हम इदर से एक फंदा और बुन लेंगे बारी बारी से एक एक फंदा बढ़ता जाएगा फिर हम दुबारा वहीं से एक फंदा इसको बुनेंगे नहीं तो आगे जाएंगे अब हमें मार्कल गाने की जूरत नहीं है हमारी जाली दिख गई है हर बार हम दो फंदों से पहले जाली डालेंगे दो फंदों के बाद जाली डालेंगे और हमारे फंदे बीच वाले बढ़ते जाएंगे बस ऐसे ही हमने पूरी सलाई बनानी है जब भी हम फंदा इदर से एक और बढ़ाएंगे मार्क जरूर लगाएंगे क्योंकि हमने अपनी बटन पट्टी तक बुनना है तो हम जहां मार्क जरूर लगाएंगे ठीक है न तभी तो रहेगा न ध्यान के हमने बीच वाले आप मार्क शोड़ सकते हैं हटा सकते हैं जैसे अब हम हटा देंगे तो आप क्योंकि हमनेन जाली दिखगी है दो हंदे बुनने है पहले जाली डालनी है दो हंदों के बाद में जाली डालनी है तो जे हम ऐसे ही बुनते हुए जाएंगे फिर आपको दिखाते हैं end में जे देखिए जे भी हटा देंगे और इससे पहले जाली डाल लेंगे दो फंदे बुनेंगे जाली डाल लेंगे इसको हटा देंगे बाकी के फंदे बुनेंगे ये लास्ट वाली जाली है जहां भी जाली डाल लेंगे दो फंदे बुनेंगे फिर जाली डाल लेंगे और बाकी के फंदे बुनेंगे जो हमने जहां तक मार्क लगाया है वहां हम मार्क हटा कर एक फंदा और बुन लेंगे ठीक है एक बार उदर भी फंदा बुनेंगे एक बार उदर बढ़ाएंगे आइस्ता आगे बढ़ता जाएगा लेकर हम मार्क जरूर लगाएंगे जहीं से हम वापस आ जाएंगे और इसको हम बुनेंगे नहीं ऐसे उता इदर भी हमने मार्क लगा रखा है और इदर भी तो हमें पूरी स्लाई उल्टी बना के आपको दिखाते हैं यह देखिए फ्रेंट हम इधर आ गे हैं जहां हमने मार्क लगाया था यह देखिए यह आठ फंदे हैं जहां हमने मार्क लगाया था वहां से एक फंदा और बुल लेंगे ठीक है फिर हम इस जहां मार्क लगा देंगे और वापस आ जाएंगे ठीक है जैसे ही वापस आएंगे इस फंदे को ऐसे ही उतारेंगे और बाकी के फंदे बुन लेंगे अब जहां देखिये जाली डलेगी दो फंदे सीधे बुने जाएंगे ठीक है फिर जाली डलेगी बाकी फंदे सीधे बुने जाएंगे तो हम आपको दखाते हैं एक बार के हम कितने फंदे और बुनेगे जब तक हम जहां पे नहीं आ जाते हम इन फंदों को बुनते हुए जाएंगे जे देखिए ऐसे बनना स्टार्ट हो जाएगा और हम जहां तक बुनके आपको दिखाएंगे कि आगे बटन पट्टी को कैसे बुनना है ठीक है जे देखिए फ्रेंट हम लास्ट में आगे हैं बटन पट्टी के पास तो जब हम बटन पट्टी के पास आए हैं तो अब हमने दो फंदे बचते हैं हमारे बीज में है ना बटन पट्टी हमारी नाइन फंदों की बनेगी तो चार छे आठ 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 फंदों की है एक फंदा ह हमने वैसे लेना है साथ में तो अब हमारे दो फंदे बचे हैं इनको हम माग को हटा देंगे और इन दोनों फंदों को बुल लेंगे ठीक है अब हम बिल्कुल इसके पास आगे हैं दो चार छे आठ बटन पट्टी के हैं एक हमने सिंपल लेना है सीधा उसको हमने छोड़ दि यह एकठे अब की बार अब हम वापस आजाएंगे फिर वापस आके तो हम उल्टी स्लाइप पूरी बनाएंगे और जो लास्ट में हमारे दो फंदे बचेंगे वो भी हम ले लेंगे ठीक है फिर हम सीधी स्लाइप में बताएंगे कि हमने क्या करना है यह देखिए वो भी उल्टा ही बुन के दो को मार कहटा देंगे और बाकी के बट्र पट्टी के फंदे हम पूरे बुन लेंगे इसके साथ ही जे देखिए, लास्ट वाला फंदा हम बुनेंगे, उल्टा, और फिर लास्ट वाला पीछे को सीधा बुनेंगे, तो ऐसे ये बनके हमारी आएगी पट्टी, हम आपको दिखाते हैं, जे देखिए फ्रेंट, ऐसे ये बटन पट्टी बनके हमारी आएगी, जे फंदे हमारे ऐसे, आइश्ते आइश्ते बढ़न जाते हैं, इदर को आते हैं, मतलई के फंद आग जै के बुनते हैं और बैक का ये भाग पीछे का, बैक का बहुत अच्छा बन के आता है, ऐसे, ऐसे आएगा, जे देखिए, जे छोल्टर है, जे भी छोल्टर है, साइड का, और आगे की जे बटनपटी है और जे वैक का अएका भाग ठीक है थोड़ा बढ़ जाता है वैका भाग तो उससे बच्चा पैंता है तो ड्रेस आगे को नहीं आती जो हम एक कारडिगन बना रहे है फिर आगे को नहीं आती है और बहुत सुन्दर बढ़ के आती है अब हमने क्या करना है अब हमने बटन पट्टी बनानी है और बाकी का हमने बनाते हुए जाना है सिंपल जैसा बन रहा है फंदे हमारे इससे बढ़ते जाएंगे एक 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 दोनों साई बढ़ कर कितने फंदे होते हैं वो हम आपको जब बढ़ जाएंगे बना लेंगे तो दखाएंगे अभी तो हम आपको बटन पट्टी बताने जा रहे हैं कि हमने बटन पट्टी को कैसे बनाना है जिए देखिए बटन पट्टी का हमने मार्क नहीं हटाया है तो वो हम आपको बताने जा रहे है तो फ्रेंस हमने जे चेन बनाई है साथ में बहुत सुंदर सी राइट साइड है ऐसे फंदा उल्टा उतारा फंदा पीछे किया थ्रेड और इसको ऐसे उतार दोनों फंदे सिंपल उतारे हैं एक उल्टा एक सीधा आगे हमने जो बटन पट्टी बनानी है वो हम आपको बताते हैं जो हमने लास्ट तक बुना था न तो जहां हम सीधे फंदे बुनेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे जो हम आपको बाद में बताएंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे बाकी फंदे हम सीथे बुनेंगे तो हम 2, 4, 5, 6, 7 फंदे उल्टे बुनें एक उतार लिया और दूसरा फंदा भी बुन लिया इस फंदे को हमने उतारा था इसको बुनेंगे इसको पीछे से ऐसे बुनेंगे चेन बनाने के लिए जे देखिए अब राइट साइन में जो हमने बताया था ना कि हमने एक उल्टा फंदा अब हमने स्टार्ट करना है वो हम एक लाइन भूल गे थे तो उल्टा फंदा उतार बिना बुने और सीधा भी उतार लिया बिना बुने छे फंदे बीच में बुनेंगे एक दो तीन चार पांच छे और इस फंदे को भी हमने सिंपल उतारना है अब हम मार्क हटा देंगे क्योंकि हमारा ए जो पीस है वो बन गया है बना लिया है हमने तो हम एक फंदा सिंपल उतार कर बाकी फंदे हम सीधे बुनेंगे जहां तक जाली आती है वहां तक ऐसे ए बटन पट्टी साथ चलेगी और हम आपको दिखाते हैं जैसे जाली डाल रहे थे वो जाली डालते हुए हम आगे जाएंगे जैसे हमने बुना जहां जाली डाली दो फंदे सिंपल बुने फिर जाली डाली फिर आगे के फंदे सिंपल बुने तो ऐसे फंदे बढ़ते जाएंगे और उपर का पॉर्शन एरेडी हो जाएगा तो हमने पूरी सलाई ऐसे ही बनानी है ठीक है पूरी गमाते हुए जहां के हम आपको बता देते हैं बटन पट्टी का एक बार और जहां भी जाली डालेगी क्योंकि हम बनाते हुए आ रहे थे दो फंदे हैं फिर जाली डालेगी तो हम ऐसे पूरा गमा के जहां तक बुनेंगे फंद है जह देखिए बटन पट्टे के हमारे आथ हैं दो िरस pasado एक अपन्दा हम सिंपल ऐसे रखेंगे जत Already बटन पट्टी का एक तो हम सिंपल रेंगे बाकि हमने ना उद्दर से पहले उल्टे बुन दिये थे वो हमने सीधे करके लाइन बनाई है अब हम बटन पट्टी के यह 6 फंदे सीधे बुनेंगे एक सिंपल उतारा है और साथ साथ चलेगा तो 6 फंदे हम सीधे और इस फंदे को उतारेंगे है न इसको और इसको पीछे से बुनेंगे ऐसे अब आते हैं इसकी उल्टी साइड में उल्टी साइड में आये और इसको उल्टा उतारा इसको उल्टा बोल लिया अब हम थ्रेड पीछे करके सीधे बनाएंगे 6 फंदे दो तीन चार पांच और छे और इस जो फंदा उतारा था जहाँ एक उसको भी बुन लेंगे उल्टा ठीक है ये और बाकी सलाई हम पूरी उल्टी ही बुननी है बटर पटी के हमने इदर से सीधे बुनने है तो ऐसे हमारी सुनदर सी एक चेंच लेगी साथ में तो जे देखिए जे भी जहां से बराबर आगे और हमने फंदे बढ़ायते हैंब बस ऐसे ही हमने बुनते हुए जाना है और फंदे बढ़ाते हुए जाना है, हम आपको दिखा देते हैं, जे देखिए, ऐसे, जे देखिए, ऐसे आपने ये जाली बढ़ती जाएगी, दोनों तरह बढ़ते जाएगे, इदर भी बढ़ते जाएगे, जे पीस बन जाएगा और जे बटन पट्टी बन कारण रेडी हो जाएगे, अब इस लाइओं पे है, जब बन जाएगी फिर आपको दिखाई देगी, इसके उपर आएगी बटन पट्टी, तो ये बहुत सुन्दर लगता है जब बन जाता है, तो हम पूरा जितनी लेंथ रखनी है, रखकर फिर आपको दिखाएगे, हम इसकी जो लेंथ रखेंगे, वो हम 27 चार इंचि रखेंगे, और हम 17 जाली बनाएगे स्तारा जलाई बना कर जाली जो जे साथ में एक एक बनती है स्तारा के बाद साड़े चार इंच इसकी लेंथ आ जाएगी गले को अगर देखेंगे तो साड़े पांच इंच इसकी लेंथ आती है तो साड़े पांच इंच लेंथ है इसको बनाईए आप सारा जाली बनाईए उसके बाद हम मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट टू में पार्ट टू में आगे हम इसका बलताएंगे जब फुल बन जाएगी ठीक है